है कि है लो वेलकम यू आल टो दे पी डबलु नर्सिंग वाला कैसे हो आप लोग आई वोब यू अला डूइग वेरी वेल स्वागत आप सभी का हमारे पी डबलु नर्सिंग वाला पर तो आज का हमारा टॉपिक क्या है हम ब्लड के बारे में पढ़ेंगे जैसा कि आपको प हम बोलते क्या है हमेटोपाइसिस हमेटोपाइसिस के बारे में पढ़ेंगे कैसे इसका फॉर्मेशन होता है तो आज क्लास बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है स्टार्ट करते हैं ब्लड से ब्लड की स्टडी को हम क्या बोलते हैं जैसे मैं बोलू या हमेटोलजी आप पढ़ रहे हो, means आप क्या पढ़ रहे हो, किस चीज की study करे हो, it is a scientific study of the blood, hematology का मतलब क्या है, it is a scientific study of study of blood, blood की आप scientific study कर रहे हो, और अगर मैं बात करूँ father की, सबसे पहले जिन्होंने ब्लेड के बारे में बताया था, उसकी खोश की थी, उसी को father बोलते हैं, तो बताओ father कौन है, father of hematology किसे बोला जाता है, father of hematology, ये हम बोलते हैं, William, William Hewson, is called as the father of hematology, यहीं पे पूछ लिया जाता है, कि बताओ systemic circulation के बारे में किसने बताया था, systemic circulation के बारे में किसने बताया था, यह इसलिए जानना जरूरी है, क्योंकि यहां पे आप confused हो जाते हैं, William Harvey और William Hewson ने, तो William Harvey ने किसके बारे में बताया था, ये विलियाँ हार्वे ने बताया था, systemic circulation के बारे में, तो please confusion नहीं रखे, father of hematology किसको बोलते हैं, William Hewson को बोलते हैं और hematology में हम क्या करते हैं study of blood करते हैं अगर मैं blood की बात करूँ तो blood एक तरह से क्या है it is a lifeline for living ये हमारा क्या है lifeline for living हमारे जिंदा रहने के लिए ये जो खून का लाल रंग है ये जो blood है ये बहुत जादा जरूरी है lifeline for living सबसे पहली line में मैंने बताया है और blood cell tissue के chapter में tissue के chapter में आपने पढ़ा था कि हमारे पास एक specialized tissue होता है जिसमें दो category होती है उसमें एक का नाम क्या होता है liquid connective tissue yes blood कैसा tissue है blood is called as a liquid connective tissue इस blood को हम क्या बोलते है blood is called blood is called as liquid connective tissue ये हमारा कैसा है डियर ये liquid connective tissue है कैसा है liquid connective tissue clear है जी कैसा है हमारा liquid connective tissue है ठीक है कैसा fluid है ये हमारा isotronic fluid है कैसा fluid है isotonic fluid है अब कुछ general characteristics जो blood के बारे में हम पढ़ लेते हैं general characteristics की बात करो तो बताओ इसका pH क्या होता है 7.35 to 7.45 होता है एक choose करना हो 7.40 करेंगे अगर मैं इसे temperature की बात करूँ तो 1 degree Fahrenheit higher than normal body temperature higher than normal body temperature normal body temperature जितना हमारा होता है 98.6 तो ये हमारा 99.6 degree Fahrenheit हमारे blood का temperature होगा ठीक है मैं बात करूँगी कि बताओ इसका pH हो गया volume कितना होता है एक portion में कितना blood जो है वो present होता है तो volume of the blood अगर इसके viscosity की बात करें तो कितना जादा viscous होता है मेंस आपको पता है हम water से compare करें तो कितने दूर तक जाता है वो इसकी viscosity है अगर मैं बात करूँ specific gravity की तो बताओ कितना specific gravity होता है इसका specific gravity कितना होता है और अगर मैं इसके बात करूँ osmolarity की तो इसकी osmolarity कितनी होगी यह आपको बताना है तो यह कुछ important point blood के characteristics है जो कि हम यहां पर पढ़ रहे हैं तो volume कितना होता है एक normal person में में थोड़ा जादा होगा in comparison to the female अगर volume of blood की बात करें तो में जादा होता है in comparison to the female आप बोलते हो five point five to six liter of view total हमारे blood में होता है ठीक है और female की बात करें तो वही five hundred to seven hundred का difference होगा तो आप बोलोगे four point five से लेकर five point five liter of view किस में होगा female में होगा ठीक है तो male और female में थोड़ा सा difference जो है वो रहता है सबज में आ गया viscosity five time more viscous than water more viscous than water water से five times more viscous होता है अगर specific gravity की बात करें तो बताओ specific gravity एक मैं बोलू तो one point zero six zero अलग-अलग बुक में अलग-अलग variation मिल सकता है या आपको one point zero five two से लेकर six seven तक या six seven तक लिखा हुआ हो रहता है बट आप एक याद रखो इसी के आसपास आपको दूसरी value मिलेगी variation हर जगा होता है और smallarity की बात करूँ तो two ninety four milli or small per liter ठीक है और फिर से मैं variation की बात करूँ इसमें आता है तो यह 245 से लेकर 375 milli or small per liter इसके बीच में यह range दिया जाता है एक आपको select करना है two ninety four milli or small per liter यह क्या बताया है मैंने is a general characteristics of the blood it's a general characteristics of the blood इसमें question पूछ लिया जाता है एक human एक person जो है उसकी body में यह blood कितना percent होगा उसके पूरे total body weight का कितना percent होता है तो blood seven to eight percent of total body weight total body weight उस person के total body weight का 7 से 8 percent weight जो होता है वो blood का weight होता है देख लिए आपने यह चीज एक point आप याद रखोगे questions कभी-कभी पूछ लिया जाता है कितना ml per kg of body weight होता है जो adult person होता है यह question आया हुआ है कितना percent of total body weight होता है तो हम बोलते 80 ml per kg of body weight पर kg of body weight क्या होता है blood होता है समझ में आ रहा है किसका पूछा जाएगा तो adult का पूछा जाए, adult का पूछा जाए, newborn का पूछा जाए, आप यह answer कर सकते हो, ठीक है, newborn का पूछा जाए, adult का पूछा जाए, यह answer कर सकते हो, उसमें liquid कितना होता है, blood में, दो टाइप के टिशू जैसे लिक्विड होता है और सेलूलर पार्ट होता है तो उस ब्लड में लिक्विड कितना होता है, तो अल्मूस्ट हाफ आफ होता है, अब प्लास्मा 55% और जो सेल वाला पार्ट होता है, वो 45% कहते हो, इसलिए उसका आंसर क्या जाता है, उस कोश्च of body weight किसका होता है? ब्लड का होता है और इस ब्लड में liquid का कितना होता है? 40 ml per kg of body weight. तो इस ब्लड के अंदर liquid इतना होगा तोटल ब्लड पुछा जाएगा 40 ml per kg of body weight होगा. चलो बाई छोड़ो, नेक्स आते हैं, यहाँ पर सारी चीज़े हम general characteristics के बारे में समझ चुके हैं. ब्लड के composition की बात करते हैं और ब्लड के composition को देखें, तो यहाँ पर हम देख सकते हैं, ब्लड में क्या होता है dear? liquid part होता है and cellular part होता है. यह क्या है? यह है liquid part of the blood और यह क्या है? cellular part of the blood. तो हमने देखा इसको composition of ब्लड को, तो composition of ब्लड में हमें दिखा liquid part and cellular part, अब इसको भी हम divide करेंगे और इसको समझेंगे कि ये क्या कहना चारा है, ये जो liquid part होता है, इसे हम क्या बोलते है, plasma और plasma कितना percent होता है, 55% होता है ठीक है, अगर मैं cellular part की बात करूँ, तो यहाँ पे cellular part कितना percent होता है, 45% होता है, और ये cellular part तीन part से हम बढ़ते हैं, कि हमारे पास cellular part क्या-क्या है sorry RBC है RBC, WBC and platelets RBC, WBC and platelets है, ठीक है RBC को हम क्या बोलते हैं erythrocyte erythrocyte WBC को हम क्या बोलते हैं, leukocyte ठीक है, platelets को क्या बोलते हैं thombocyte basic चीजे बता रही हूँ आज ही class बिल्कुल basic वाली class है जिसमें बिल्कुल 0 से सारी चीजे मैं बता रही हूँ क्या क्या बताया है, मैंने आपको RBC के बारे में बताया RBC होगा, WBC होगा और platelets होगा जिसे हम क्या बोलते हैं, erythrocyte leucocyte and thombocyte बोलते हैं, अगर मैं बात करूँ RBC की, तो पूरे blood cell में ये 99% हमारी body में होता है, maximum होता है जबकि WBC और platelets के बारे में पूछा जाए ये 1% होगा, तो देख सकते हो अगर इस 45% को हम 100% बानते हैं जिसमें सबसे ज़ादा हमारी body में क्या होता है, RBC, 99% जबकि WBC और platelets 1% होता है, ठीक है ये जो RBC होता है, इसका काम क्या होता है, transportation of gases करता है, जबकि WBC क्या करता है हमारी body में immunity, immune response करता है, और platelets क्या करता है blood clotting में help करता है एक तरह से clotting factor हमारा है तो किसमें help करेगा clotting में blood clotting में, यहां तक की चीज़े आपके बात समझ में आ गई, cellular part की, फिर हम आते हैं प्लाजमा पे प्लाजमा 55% है प्लाजमा भी और content होता है means हम इसको further divide करते है प्लाजमा को, तो हमारे पास क्या present होता है, लिक्विट present होता है, means हम water के बात कर लेते है कि इसमें कितना water होता है liquid ना लिखकर मैं इसमें क्या लिख दूँगी इसमें water कितना content होगा और इसके अंदर plasma proteins होता है और other substances होते है क्या होता है, इसे हम बोलते है plasma protein plasma protein और क्या होगा other substances. याद रखना जब तक आप basics नहीं समझोगे तब तक advance या high level के questions नहीं कर सकते हैं. और exam में easy level के questions और बहुत easy point भी पूछ रिया जाता है. ठीक है? अभी जो मैंने question इससे पहले वाली slide में लिखा था कि बताओ blood का content, total body weight का कितना होगा 80 ml और 80 ml पर kg your body weight. और उसमें liquid कितना होगा 40 ml पर यह aims का आया हुआ question है, जो मैंने लिखके आपको बताया है. तो देख लो कितने basic से कहां से question पूछा जाता है. ऐसा नहीं है कि ऐसी चीजे आपको बता दी गई है. जो भी point लिखा हुआ है question के form में आपको बताया गया है. यह जो water होता है यह 92% होता है. अगर मैं plasma protein की बात करूँ तो 7.1 से लेकर 7.3% हमारा plasma protein होता है. अगर हम 55% इसको 100% मान के फिर divide कर रहे हैं. तो इसमें plasma में 92% water, 7.1 to 7.3% plasma protein and other substance की अगर मैं बात करूँ तो 0.7% other substances होते हैं. अभी भी हुआ नहीं है क्योंकि plasma protein को भी हम देखेंगे यह जो plasma protein होते हैं इसके भी अलग-अलग different different proteins होते हैं. तो कौन-कौन से proteins होते हैं इसको भी आप यहीं पे लिख लोगे और इसी flow chart में सारी चीजे में आपको बता दूँगी. तो in the form flow chart आपके डिवीजन में भी यह आपको सबसे ज़्यादा help करने वाला है. plasma protein हमारा कौन सा हो गया dear, albumin. ठीक है. दूसरा कौन सा होता है globulin. और तीसरा कौन सा होता है pro thombin या फिर आप क्या बोलते हो febrinosan. क्या बोलते हो dear, febrinosan जो की हमारा क्या है? एक clotting factor है. अगर मैं बात करूँ इस globulin की तो ये भी different different होते हैं. कौन-कौन सा होता है dear, alpha होता है, beta होता है और gamma होता है. यही gamma क्या form करता है? हमारा immunoglobulin IgA, M, D. ठीक है? और ये जो alpha है और ये beta है. ये कहां फे form होता है? लीवर इसको formation करने में help करता है. ये कौन form करता है? लीवर. समझ में आ रहा है? और अगर इसके percentage की बात करूँ तो इसका percentage भी लिख लेना याद सबसे जादा इन में क्या होता है? अलविमिन होता है. फिर आपका globulin होगा और फिर आपका fibrinosan होगा. percentage लिखेंगे 0.3% आपका fibrinosan होता है. 0.3% आपका fibrinosan होता है. अगर मैं globulin की बात करूँ तो यहाँ पर लिख देती हूँ मैं globulin. ठीक है? ये आपका होता है. 2.7% आपका क्या होता है? globulin होता है और 4.12 4.3% आपका क्या होता है? ये आपका alvumin होता है. ठीक है? 4.22 4.3% आपका क्या हो जाएगा? 4.2 से लेकर 4.3% ये आपका alvumin हो जाएगा. समझ में आ रहा है? तो 4.1 से 4.3% हमारा alvumin है 2.7% हमारा globulin है और 0.3% हमारा fibrinosan है. तो ये किसका composition बता है? ब्लड का जिसमें liquid part और cellular part plasma and इसमें RBC, WBC और platelets के बारे में पढ़ा है. तो इसी slide में मैंने सारी चीज़े आपको बता दी है. प्लाजमा के बारे में plasma proteins के बारे में alvumin, globulin और fibrinosan के बारे में जो alvumin होता है ये क्या करता है? oncotic pressure को maintain करने में help करता है. काम देखेंगे alvumin का, ये क्या करता है? alvumin हमारे oncotic pressure को maintain करता है. maintain the oncotic pressure. अगर किसी person में alvumin की कमी हो जाए, उसकी बज़़से क्या होता है? अरे, क्या हो रहा है भाई, इसको? ठीक है? oncotic pressure, तो क्या oncotic pressure नहीं maintain होगा, और उसको क्या हो जाएगा? swelling हो जाएगा, edema हो जाएगा. सबज में आ रहा है, किसकी बज़़से क्योंकि इसकी बड़ी में alvumin कम है, ये ही हमारी बड़ी में oncotic pressure को maintain करता है. जो globuline होता है, ये इस तरह से हमारी बड़ी में immunity प्रोवाइड करता है, ये हमारी बड़ी में हमें immunity प्रोवाइड करने में help करता है, ये हमें immunity प्रोवाइड करता है, ठीक है? जितने भी आप immunoglobuline का formation पढ़ते हो, ये हमारा जो gamma globuline होता है, में ली क्या करता है? immunoglobuline को spread करने में help करता है, IgA, IgM, IgD, IgE, तो mainly immunity provide करने का काम करेगा, और fibrinosan की बात करूँ तो यह हमारे किसमे help करता है, blood clotting में help करता है, तो सारी चीज़े आपको समझ में आ गई, सारी चीज़े इस slide में almost मुझे लग रहा है, other substances की बात करूँ, देखो आप सोच रहे हों कि यहां पर other substances भी लिखा है, इसमें क्या होता है, तो इस other water तो आपको पता है, यह 92% है, ज्यादा water है, other substances के अंदर आपका आता है, जैसे आपका carbohydrate है, nitrogenous waste है, यह सारी चीज़े इसमें आते हैं, nitrogenous waste हो गया, carbohydrate हो गया, gases हो गये, uric acid हो गया, यह सारे चीज़े, etc., सारे waste, जितनी चीज़े हैं, यह सब other substances के अंदर आएगा, आपका inorganic substance भी आप लिख सकते हो, sodium है, potassium है, chloride है, calcium है, magnesium है, etc., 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 सारी चीज़े, ठीक है, समझ में आ गया, तो यह पूरा का पूरा composition of blood मैंने आपको समझा दिया है, अब हम एक बात करेंगे, एक एक red blood cell, white blood cell, and platelets को यहां प तेक लो, cellular part में हैं, और यही सबसे ज़ादा important काम कर रहा है, क्या, वैसे तो सबका अपना important काम होता है, transportation of gases, यह transportation of gases का काम करते हैं, और अगर मैं बात करूँ, shape of RBC कैसा होता है, size of RBC कितना होता है, number of RBC कितना होता है, इसका life span कितना होता है, और structure of RBC कैसा होता है, तो एक ह जगा हम structure बना लेते हैं, जिससे इसके सारे questions के answer हो जाएंगे, यह हमारा क्या है, RBC है, आप बोलोगे कि कैसा RBC है, सच में बहुत पिछका सा RBC बन गया है, ठीक है, यह हमारा क्या है, RBC, जिसका structure मैंने आपको दिखा दिया है, आप समझ सकते हो, यह हमारा एक RBC है, जो कै कैसे shape का होता है, 7.2 microgram, आप देख सकते हैं, इसका diameter है, अगर हम यहां से देखें, तो center से इसके थिकने समें 1 micrometer के अप्रोक्स लग रहा है, और side से थोड़ा सा आपको 2 micrometer के अप्रोक्स होता है, और जो यह 1 micrometer is equal to 10 raised to power minus 6, कभी-कभी यह पूछते हैं, तो सबसे पहले हम shape की बात कर लेते हैं, shape of RBC कैसा होता है, यह dumbbell shape का होता है, despite shape का होता है, या फिर हम बोलते हैं, byconcave shape का होता है, ठीक है, कैसा होता है, byconcave शेप का होता है, अगर मैं size of RBC की बात करूँ, तो बताओ RBC का size कैसा है, अरे बताओ कितना होता है, 7 से 8 micrometer, एक select करना हो 7.2 micrometer, next number of RBC, अगर एक select करना हो 5.5 to 6.5 million per mm cube, ठीक है, ये तो male के अंदर हुआ, female के अंदर थोड़ा सा कम होता है, 5 से लेकर 5.5 million per mm cube, ये female में होता है, तो आपने देखा, male के अंदर क्या होगा, जादा in comparison to the female, male having the more number of RBC in comparison to the female, clear है, यहां तक बात आगे, और चीज़े समझाओंगी, जब basic चीज़े समझ में आएंगी, तभी high level के question कर सकते हो, या जब तक ये नहीं समझोगे, तब तक scenario वाले questions में भी आप ये identify नहीं कर पाऊगे, कि normal क्या है, abnormal क्या है, समझ में आ रहा है, अगर lifespan of RBC की बात करूँ, तो lifespan of RBC को देख लेते हैं, ये adult में, adult में 120 days का होता है, और अगर पूछा जाए कि newborn में कितना होगा, या infant के अंदर कितना होता है, 80 days का होता है, in the pediatric class also आपने इसके बारे में पढ़ा होता, ठीक है, adult और new one, दोनों में आपको पता चल गया, कि life span RBC का कितना है, सिफ 120 दिन तक ही ये जिन्दा रहेंगे, adult की अगर बात करें तो, structure of RBC, structure of RBC आपके सामने ही है, आपने देख लिया है, कैसे shape का, कैसा structure इसका होता है, लेकिन एक चीज़ और याद रखना है, structure के अंदर कि इसमें ना तो mitochondria होता है, और ना ही इसके अंदर nucleus होते हैं, तो हम क्या लिखेंगे, nucleus, क्योंकि nucleus अबसे बड़ा cell organs था, and mitochondria absent, mitochondria absent in RBC, RBC में ना तो nucleus होता है, और ना ही mitochondria, कितना source समझ के बनाया है, mitochondria को रखते, तो वो खुद oxygen का use कर लेता, और बाकी transportation में gases कम हो जाते, इसलिए इसके अंदर से mitochondria को हटा, यह कैसे होते हैं, anucleated होते हैं, तो यहां तक RBC के बारे में आपको सारी चीज़े समझ में आ गई, I thought मुझे लगता है आपको चीज़े clear हो गई होगी, RBC, एक RBC के अंदर 280 millions of hemoglobin होता है, 1 RBC molecules contain 280 millions of hemoglobin molecules, ठीक है भाई, चलो, आगे बात करते हैं, हमेटोपोईसिस से पहले थोड़ा सा hemoglobin के बारे में देख लेंगे, किसके बारे में? हीमोग्लोविन के बारे में, यह जो हीमोग्लोविन होता है, यह दो पार्ट से मिलके बना होता है, ठीक है, क्या होता है, हीमोग्लोविन दो पार्ट से मिलके बना होता है, एक हीम पार्ट होता है और ग्लोविन वाला पार्ट होता है हीम और ग्लोविन ये कैसा है हमारा respiratory pigment इसी के वजह से blood का color red होता है और उसके अंदर भी देखेंगे it is a respiratory pigment हीमो ग्लोविन is a respiratory metallic part से मिलके बना होता है और ये जो हीम वाला part होता है इसे ही हम बोलते है metallic part metallic part बोलते है और glowin को हम बोलते है कौनसा part है यह protein part है कौनसा part है protein part है तो यहां तक चीज़े समझ में आई heme क्या है metallic part है और glowin क्या है protein part है जो metallic part होता है वो दो type से बना होता है और जो protein part है वो भी दो type से आप बोलोगे, अच्छा है, ऐसी बात है, तो देख लेते हैं क्या है? Metallic part की बात करो, तो हीम, बताओ जरा, बताओ जरा हीम में कौन सा होगा? हीम में किस से मिलके बना होता है? हीमोगलोवीन, था ना हीमोगलोवीन, हीम तोड़ा, ग्लोवीन तोड़ा, ग्लोवीन पोटीन पार्ट है, यह मेटलिक पार्ट है, तो यहां पे आइरन होता है और प्रोफाइरन रिंग होता है, जिस से मिलके हीमोगलोवीन, हीम बनता है, हीम किस से मिलके बनता है? तो सेम य ब्लड का कलर रेड होता है, जो हमें आंसर करना है, आइरन हमारा F2+, ये दोनों जब मिलते हैं, तभी क्या बनता है, आपका हीम वाला पार्ट बनता है, ठीक है, और यहां पर मार्क करके लिख लेंगे, ये प्रोफाइरन रिंग ही है, यही आपका पिगमेंट है, जिसकी वज प्रोफाइरन रिंग, ये जो पिगमेंट है, इसी की वज़े से ब्लड का कलर क्या होता है, डियर, रेड होता है, आइरन होता है, यहां तक चीजे समझ में आ गए, अगर मैं प्रोटीन की बात करूं, तो ये प्रोटीन पार्ट, आप ध्यान से देखना, ये प्रोटीन पा होता है, फिर से इसको हटा के थोड़ा सा दूसरे कलर से कर लेता है, ये हो गया हमारा, और एक ये हो गया, तो 2-Alpha और 2-beta-glovin होता है, 2-alpha and 2-beta-glovin, hemoglovin है न, तो इसमें 2-alpha-glovin chain होता है, यह protein होता है, 2-beta होता है, इसमें यह थोड़ा सा short होता है in length, क्योंकि इसमें कितने amino acids से मिलके बना होता है, 141 amino acids से मिलके बना होता है, इसके comparison में यह थोड़ा सा long होता है, क्योंकि यह 146 amino acids से म हीमो ग्लोविन क्या है, it is a metalloprotein कैसा structure metalloprotein the spiratory pigment को contain करता है जिसका नाम क्या है, profiling ring और इसी की वज़से blood का color red होता है जब हम हीमो ग्लोविन को तोड़ते हैं तो हीम और ग्लोविन वाला part आता है और इस तरह से हमने classification किया ग्लोविन में 2 alpha, 2 beta यह short 141 amino acid, यह long 146 amino acid जो हीम वाला part है वो iron और profiling ring इस तरह से बना हुआ होता है अगर मैं हीमो ग्लोविन की बात करूँ तो एक हीमो ग्लोविन कितने iron को contain करता है 4 molecules of iron 4 molecules of iron को contain करता है एक हीमो ग्लोविन की बात करूँ 1 हीमो ग्लोविन molecule 4 profyrin ring को contain करता है, 4 profyrin pigment को contain करता है, 1 hemoglobin, कितने oxygen, 4 molecules of oxygen को carry करता है, ठीक है, और 1 hemoglobin, कितने ml oxygen को contain करता है, 3.3 gram of oxygen को contain करता है, ठीक है भई, यहां तक की चीज़े आपको समझ में आ गई, तो I thought आपको यहां चीज़े clear हो गई है, तो हम next आते हैं, hematopoiesis, hematopoiesis का meaning क्या होता है, hematopoiesis का meaning होता है, formation of, poiesis मतलब बनना, hematopoiesis मतलब blood, formation of blood cell, formation and maturation of blood cell is called as hematopoiesis, formation and maturation, फिर से लिख देते हैं, formation and maturation, maturation of blood cells, अभी तो पढ़ा था blood cells के बारे में, RBC, WBC, platelets के बारे में, इन ही के maturation और formation को हम क्या बोलते हैं, hematopoiesis बोलते हैं, ठीक है, hematopoiesis के बात करूँ, तो RBC का formation, formation of RBC, formation of WBC and formation of platelets, इसको क्या बोला जाता है, platelets, अलग से पूछा जाएगा तो, बताओ, platelets, RBC, WBC और platelets के formation को ही हम क्या बोलते हैं, erythropoiesis, erythropoiesis, leukopoiesis, thrombopoiesis, जैसे नाम था वैसे ही कर दो, thrombopoiesis, क्या यहां तक कोई दिक्कत है, क्या यहां तक समझने में कोई दिक्कत है, क्या नहीं ना, क्या दिक्कत आ रही है आपको समझने में, मैंने simple सा बोला है, RBC के formation को, WBC के formation को, and platelets के formation को, हम किस नाम से जानेंगे, simple, erythropoiesis, leukopoiesis, and thrombopoiesis, और the whole process, the whole cell, whole blood cell के formation and maturation को directly हम क्या बोल देते हैं, hemopoiesis बोल देते हैं, यहां पर important question यह बनता है, कि fetal, कैसे hemopoiesis का origin, कहां से इसका formation होता है, यह बताओ, तो हम बोलेंगे, hemopoiesis, यह hematopoiesis, जो है, same ही चीज़ है, hematopoiesis, hematopoiesis, same ही word है, ऐसा नहीं कि मैं क्या बोल रहे हो, तो embryonic life period में, embryonic period में, early stage, early embryonic period and late stage में कहां पर होता है, तो जो first hematopoietic organ होता है, वो होता है, yawksak, वो क्या होता है, yawksak, yawksak में क्या होता है, first hematopoiesis occur in the yawksak, तो early stage में क्या पूछा जाएगा, embryonic life में, embryonic life में, early stage में, yawksak में formation होता है, जबकि later stage of pregnancy में, अगर हम बात करें, तो कहां पे होता है, liver या spleen में होता है, ठीक है, तो ये embryonic period की बात थी, लेकिन हम तो यहां pediatric पढ़नी रहें, हमें ये समझना है, कि adult में hematopoiesis कहां पे होता है, अगर मैं बात करूँ adult की, तो बताओ जल्दी से, adult में hematopoiesis कहां पे होता है, embryonic का तो पता चल गया, तो adult में होता है, red bone marrow, कहां पे होगा deer, red bone marrow के अंदर होता है, और red bone marrow कहां present होता है, red bone marrow कहां present होता है, adult में 18 साल के बाद पूछा जाए, जो long bones होते हैं, flat bones होते हैं, वहां पे हमारा क्या present होता है, red bone marrow, वो भी कौन से epiphysis वाले पार्ट में, लेकिन जबकि fetal life में वो कहां present होते हैं, पूरे ही long bone में present होते हैं, लेकिन बच्चा धीरे-धीरे जब grow होता है, bone की growth होती है, तो उसके shaft वाले पार्ट में कौन सा आ जाता है, yellow bone marrow, जिसमें fat का deposition हो जाता है, triglyceride storage होता है, और red bone marrow कहां पे shift हो गया, आपके epiphysis वाले पार्ट में, आपके musculose skeletal system में पढ़ाया हुआ है, कि red bone marrow कहां present होते हैं, इस तरह से आपके long bone में present होते हैं, ठीक है, flat bone में present होते हैं, कौन से वाले पार्ट में, epiphysis वाले पार्ट में mainly present होगे, adult hood में, और जब adulthood में जाते हैं, तो यहां पे medullary canal होता है, इसके अंदर किसका storage होता है, यह जो shaft of the bone या medullary canal होता है, इसके अंदर होता है आपका yellow bone marrow, और आपको पता ही है, हम fat का storage किस तरह से yellow color से दिखाते हैं, तो यह आपका yellow bone marrow हो गया, और जो इसके epiphysis वाले पार्ट में present है, यह आपका red bone marrow हो गया, ठीक है, red bone marrow ही किसका formation करता है, blood cell का formation, blood cells का formation करता है, ठीक है भाई, yellow bone marrow में क्या होता है, तो आप बोलोगे fat का storage होता है, या फिर triglyceride होते हैं, इसका भी storage, fat का storage, triglyceride का storage कहा होता है, yellow bone marrow में होता है चलो भई यहाँ पर क्या होते है stem cells भी present होते हैं यहाँ पर हमारे क्या होते है red bone marrow में हम बोलते हैं stem cells ही किसमे stem cells ही हमारे blood cell को form करने में help करते हैं पहले यह कैसे होते है uncommitted फिर committed hematopoetic stem cells होते हैं जिससे किसका formation होता है blood cell का formation होता है, तो होता कहां है, ये questions भी clear हो गया, आगे बढ़ते हैं, और एक चीज़ सबसे पहले हम क्या पढ़ेंगे, hematopoiesis पढ़ लेते हैं, erythropoiesis का मैं बताऊंगी, जो ये erythropoiesis होता है, उसमें formation में तो 5 दिन, लेकिन maturation में क्या लग जाता है, maturation में time लग जाता है, 2 दिन का, तो यहां तक hematopoiesis in the embryonic life period and in adulthood आपको पता चल गया, कहां पर होता, चीक है, चलो, फिर आगे बढ़ते हैं, और next slide पे चलते हैं, next तो कह रहा है, thank you, अभी बड़ी जल्दी खतम हो गया, चलो, hematopoiesis खतम किये भी न, कैसे हो सकता है, hematopoiesis, hematopoiesis, चलो भई, hematopoiesis आजो, जल्दी-जल्दी से बताओ, अलड़ी आपने पढ़ रखा होगा, जल्दी से fast revision कर लेते हैं, hematopoiesis का, hematopoiesis misformation of all blood cells, हमने बोला, कहां से होता है, pluripotent, pluripotent, hematopoietic, पहले एक बार पूरा लिख लेते हैं, hematopoietic stem cells, stem cells, हम ये देख रहे हैं, कि red bone marrow में, कैसे hematopoiesis होता है, तो सबसे पहले मैंने बोला, pluripotent, जो कि uncommitted होते हैं, फिर committed होते, ये कैसे हो जाएंगे, uncommitted, pluripotent, hematopoietic stem cells, ये कैसे बन जाते हैं, committed, pluripotent, hematopoietic stem cells, short form में, मैंने PHSC लिखा है, बाद में ये बत बोलना, कि मैंने आपने कहीं PHC लिखा था, आपने एक बार PHC लिखा था, क्या बता सकते हो, उस PHC का मीनिंग क्या है, अरे भई समझा के तो लिख रही हूँ, वीडियो में आवाज भी तो होती है, लिखने के साथ साथ, तो समझ सकते हो ना, pluripotent, hematopoietic stem cells, इसी को मैंने क्या लिखा, PHSC, pluripotent, hematopoietic stem cells, ठीक है, तो इसको अभी PHSC ही यूज करेंगे, इस PHSC से क्या बनता है, जल्दी से बताओ, pluripotent, hematopoietic stem cells बना, फिर committed pluripotent, hematopoietic stem cells बना, इससे बनते हैं दो चीज़े, अभी इसे याद ही रखना है आपको, क्या बनता है, जल्दी बताओ, इससे दो cells बनते हैं, एक myloid cells बनता है, एक myloid cells बनता है, एक आपका बनता है lymphoid cells, क्या बनता है डियर, lymphoid cells बनते हैं, तो आपने देखा इस तरह से committed pluripotent hematopoietic stem cells, दो टाइप में डिवाईड हुआ, myloid cells और lymphoid cells, इस lymphoid cells से क्या बनता है, इस lymphoid cells से बनता है, आपका B lymphocyte, B lymphocyte and T lymphocyte, and T lymphocyte, इसके बारे में थोड़ा सा देखेंगे, जो B lymphocyte और T lymphocyte मैंने बताया है, इससे B lymphocyte से किसका formation होता है, यह जो B lymphocyte होता है, यह आपके red bone marrow में, याद रखना, bone marrow में ही बनता है, आपके bone marrow में ही इसका formation होता है, bone marrow में ही formation भी होता है, and maturation भी होता है, maturation भी होता है, यह bone marrow में ही B lymphocyte का, B से याद रखना, B से B trick है, B का B से trick याद रख सकते हो, bone marrow में ही formation भी होता है, और maturation भी होता है कि इसका B lymphocyte का, बट अगर मैं बात करूँ T-Lymphocyte का, देखो मैंने L-Lymphocyte लिख दिया है, इसको T कर लेगा, यह T-Lymphocyte है, B और T-Lymphocyte है, अब इस T-Lymphocyte की बात करूँ, तो इसका formation कहां पे होता है, इसका formation तो bone marrow में होता है, बट इसका maturation कहां होता है, याद रखना इसका maturation होता है thymus gland मे formation कहां हुआ, formation कहां हुआ, bone marrow में, formation कहां हुआ dear, bone marrow में, लेकिन इसका maturation कहां पे होता है, thymus gland के अंदर, तो T से कैसे याद रखेंगे, T से मैंने बताया, T-Lymphocyte, maturation कहां पे हुआ, thymus gland में, T से thymus gland हुआ, तो इस तरह से आप lymphoid cell से बनने वाले lymphocyte को, B lymphocyte और T-Lymphocyte को याद कर सकते हो, अब हम बात करेंगे, इस myloid cell से क्या बनता है, यह जो myloid cell लिखा है, इसको next slide में कर ले तो जादा अच्छा रहेगा, इसमें colony forming units बनते हैं, ठीक है, इसमें क्या होते है, इस myloid cell का देख लेते हैं, भई, क्या होता है myloid cell का, myloid cells, इससे बनते हैं हमार colony forming units, short form में CFU लिख दू, ठीक है, इससे हमारे क्या बनते हैं, colony forming units बनते हैं, forming units, इस colony forming units से क्या होता है, team type A cells हमारे बनते हैं, CFE MGM, ठीक है, तो आप सोच रहे हो कि क्या बोल रहे हो, मैं, colony forming units E बनता है, colony forming units M बनता है, और यहाँ पर colony forming units GM बनता है, आप बोलोगे क्या इसका नाम भी है, CFU का तो हमें पता है कि इस CFU से होता है colony forming units, लेकिन इस E से क्या होता है, इससे होता है, इरेथ्रोसाइट बनेगा, किससे बनेगा डियर, इरेथ्रोसाइट, लेकिन डारेक्ली नहीं बन जाता है, इससे र इरेथ्रोसाइट का मैक्चुरेशन होता है, आपका बनता है, मैक्चुर इरेथ्रोसाइट, लेकिन आम बोलते हो, RBC का फॉर्मेशन होता है, कितने सारे स्टेप्स होते हैं, से भी कोश्चन पूछा जाता है, और इससे colony forming unit, यह आपका कौन सा है, M, M से क्या याद रखोग इसे यह जो colony forming units, granulocyte monocyte होता है, GM, इसे हम क्या बोलते हैं, granulocyte monocyte, नाम से पता चल रहा है, इस granulocyte monocyte से भी दो चीजे बनती है, दो चीजे बनती हैं, देखेंगे दो चीजे क्या बन रही है, granulocyte monocyte से एक तो आपका बनता है, monoblast और बनता है myeloblast, क्या बनता है, और इससे बना monoblast, आप बोलोग क्या type चल रहा है, इस monoblast से तो बन जाता है monocyte, किसका formation हो गया, देखो monocyte का formation हो गया, blood cells बनने लग गया, जान से देखते जाओ, और ये जो myloblast होता है, इससे बनते हैं हमारे eozonophil, basophil and neutrophils, समझ में आया, मैंने क्या बताया, इससे हमारा बना eozonophil, basophil, basophil and neutrophil का formation हुआ, समझ में आया, क्या बना, neutrophils का formation हुआ, ये है हमारे पूरे blood cell का formation हो गया, ठीक है, आपने देखा, colony forming units GM, जिसे granulocyte, monocyte हम बोलते हैं, उससे दो चीज़े, GM से दो चीज़े बनती है, myloblast and monoblast, जो monoblast होता है, उससे तो monocyte बनता है, लेकिन जो myloblast होता है, उससे eozonophil, basophil and neutrophils का formation होता है, तो आप देख सकते हो, इस erythrocyte का formation, जिससे हम क्य बोलते हैं, RBC का formation हो गया, megakaryocyte, हमने क्या बोला, platelets को बनाया, इसमें किस चीज़ को बनाया, platelets को बनाया, तो इस तरह से blood के सारे cells का formation हो गया है, यहाँ पे हम इसको एक बार underline कर लेते हैं, जिससे हमें समझने में कोई दिकत ना हो, हमने देखा, यहाँ पे क्या बना, B T lymphocyte का formation हुआ, ठीक है भई, किस से lymphoid cell से B और T lymphocyte बन गए, next slide पे अगर हम चले, तो हमने बोला, यहाँ पे RBC का formation, इरेक्रोसाइट का, यहाँ पे platelet का formation हो गया, सारे blood cells को मैं इस रब्बे से underline कर रहीं, जिससे आपको समझने में कोई दिकत ना हो, यहाँ पे हमारा क्या हो गया, और यहाँ पे हमारा क्या हो गया, मोनोसाइट का भी formation हो गया है, ठीक है, तो आपने देखा, यह पूरा प्रोसेस मैंने आपको बताया, किस का हमेट्रोपॉइस का पूरा प्रोसेस आपने समझ लिया, इस तरह से हमने पूरे blood cell को form कर दिया, चाहे वो RBC हो, चाहे iCoplatlates हो, समझ में आ रहा है, फिर मैंने बोला, जो erythropoiesis होता है, उसको थोड़ा सा समझना है, क्या है यह erythropoiesis, erythropoiesis के अंदर क्या होता है, erythropoiesis में सबसे पहले जो आपने देखा, colony forming units की होते हैं, इस से क्या बनते हैं, Precursor Erythrocyte Cells बनते हैं, Precursor, जिसे हम क्या बोलते हैं, Precursor Erythroblast Cells बनते हैं, ठीक है, और Precursor Erythroblast से क्या बनते हैं, ये कौन से Normoblast बनते हैं, आप बोलते हो Early, Intermediate और Late, Early Normoblast, Intermediate Normoblast, फिर आपका Late Normoblast stage में गया, इस stage से गुजरना पड़ता है, उस RBC को Mature होने के लिए, ऐसा निये कि एकदम से Mature RBC बन गया, ना, इस Erythropoiesis में, इस Erythropoiesis में क्या-क्या चीजे होती हैं, वो मैं समझा रही हूँ कि यहां से Question आया हुआ है, ये समझाने का मेरा पूरा मतलब यही है, कि आप यहां से आने वाले Important Question को कर पाओ, मैंने बोला, आपने देखा, Colony Forming Unit से सीधा Erythrocyte और RBC बन गया, लेक Early, Intermediate और Late, सबसे पहले बना आपका Early Normo Blast, फिर उससे बना Intermediate Normo Blast, फिर उससे बना Late Normo Blast, फिर उससे क्या बनता है, Reticulocyte, Reticulocyte और ये जो Reticulocyte होता है इसे हम क्या बोलते है Premature RBC ये आपका एक क्या होता है Premature Form of RBC होता है अभी Premature को क्या होना है Mature होना है और इसे Mature होने के लिए किस चीज की आवसकता होती है किस चीज की जरुत होती है देखो Folic Acid चाहिए ठीक है आपका Vitamin B12 आपका Intrinsic Factors ठीक है ये सारे मिलके इस Reticulocyte को क्या कर देते है Mature कर देते है और आप बोलते हो Mature Erythrocyte Erythrocyte का Formation हो गया है Mature RBC ये RBC Mature हो गया है ठीक है Mature RBC का Formation हो गया तो मुझे लगता है आपको Erythropoiesis समझ में आगया होगा एक चीज याद रखना Erythropoiesis इस RBC के Formation में ठीक है RBC को Form होने में कितना टाइम लगता है RBC के Production में RBC के Formation में और उसके Maturation में कितना टाइम लगता है ये भी थोड़ा याद रखना तो उसके Formation में लगता है पांच दिन का टाइम 5 डेस और उसके Maturation में कितना टाइम लगता है 2 डेस का टाइम लगता है अगर कभी Question पूछा जाता है कभी भी आपसे के Question पूछा जाता है कि RBC के Formation में 5 दिन आप बोलोगे, Mature RBC के Formation में मिस में के में दूर होने में दो दिन का टाइम लगता है और और रभी-स optimize ब्रोडक्शन पूरे साथ दिन का टाइम लगता है, seven days. क्योंकि उसे पांच दिन तो फॉर्म होने में लगेगा और दो दिन उसे मेक्यूर होनी में लगेगा, टोटल कितने days, टोटल कितने days लगेंगे, टोटल 7 days का time लगेगा, अगर कुछा जाता है, RBC का production कितने दिन में होता है, 7 दिन में होता है, लेकिन 120 दिन बाद फिर से वो क्या हो जाता है, destroy हो जाता है, तो RBC destroy कहां पे होता है, RBC का destruction कहां पे होता है, RBC का destruction होता है, स्प्लीन में, स्प्लीन में इसका क्या हो जाता है, destruction, that's why स्प्लीन is called the graveyard of RBC, इसलिए ऐसे क्या बोलते हैं, graveyard of RBC, कब्रिस्तान, इसलिए बुला जाता है, तो blood के बारे में important सारी चीज़े मैंने आपको समझा दी है, I thought मुझे लगते हैं, आपको सारी चीज़े clear हो गई होंगी, RBC का formation, WBC का formation, platelet का formation, the whole process is called that hematopoiesis, जो मैंने समझा दिया है, erythrocytosis, erythrocyte को, RBC को form होने में, जो time लगता है, टोटल साथ दिन का लगता है, किस process से होता है, intermediate, इसके अंदर कौन-कौन से process चलते हैं, वो मैंने आपको बता दिया है, इसके अलावा हमने blood के बारे में normal composition और इसके general characteristics के regarding आज ही class में बात की है, I thought मुझे लगता है, इसका first part आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, मिलते हैं फिर next class में, तब तक के लिए bye-bye, take care, इस class में बस take care.